IPL 2030 का रंगारग आगाज 31 मार्च से होने वाला है इसको लेकर सभी टीने और उनके खिलाडी अपनी अपनी तयारियों में जुट चुके हैं और नेट पर खुब पसीना बहा रहे हैं सभी फ्रेंचाइजियों ने अपने अपने खिलाडियों के लिए कैम्प लगवाया हुआ है जहां पर बलेबाजों के प्राक्टिस के लिए नेट बॉलर्स को बुलाया जाता है हमें ये तो पता है कि किस खिलाड़ी को किस फ्रेंचाइजी ने कितने सालरी में अपने नाम किया हुआ है मगर क्या आपको पता है कि इन खिलाड़ीों को जम कर प्रैक्टिस कराने वाले नेट बॉलर्स को कितनी सालरी दी जाती है IPN 2023 के शुर्वास से पहले सभी तीमों के खिलाड़ी अपनी अपनी तयारियों में जुट चुके है महें सिंधोनी जैसे खिलाड़ी जिन्हें अंतर आश्री प्रिकेट खेले अर्से बीट के हैं वो बहुत पहले से अपने कीमों के कैम से जुड़ चुके हैं और वहाँ पर खुब नेट प्रैक्टिस कर रहे हैं क्या आपको पता है कि इंखिलाड़ीों को नेट प्रैक्टिस कराने वाले बॉलर्स को कितनी सालरी मिलती है आप आश्रे रिमत होईएगा अगर मैं कहूं कि ये फ्री में अपना योगदान टीमों को देते हैं तो फिर आपके दिमाग में ये सवाल आना तो लाजमी है कि ये फ्री में क्यों अपनी सर्विस देते हैं कोरोना काल में मिलते थे नेट बॉलर्स को लाखो रुपै कोरोना काल से पहले नेट बॉलर्स को फ्री में रखा जाता था मगर कोरोना काल में इनको भी सालरी दी जाती थी कोरोना के दौरान प्रोटोकॉल के चलते इनको बायो बबल में रखना पड़ता था और ये टीम के साथ ही ट्रावल करते थे और इनको पूरे सीजन का कम से कम पांच लाक रुपे सालरी दी जाती थी मगर कोरोना के बाद एक बार फिर से इनको फ्री में रखने की परंपरा शुरू हो गई है टीम में जिस भी शहर जाती है वहां का लोकल नेट बॉलर रख लिया करती है फ्री में काम करने से नेट बॉलर्स को क्या फायदा नेट बॉलर्स जब भी टीम से जोड़ते हैं तो उनको बड़े बड़े दिगजों के सामने बॉलिंग करने का मौका मिलता है जिस भी टीम के लिए वो Netballers बंदे हैं उनके कोच उनकी गलतियां बताते हैं जिससे उनके Balling में सुधार होता है और तनापन बढ़ता है कुछ Netballers में अगर जादा ही प्रतीबा होती है तो टीम में उन्हें डारेट अपनी टीम में भी शामिल कर लेती हैं इसका जीता जगता उधारण उम्रान मलिक का है जिने संराइजेस हैदराबाद ने नेटबॉलर की रूप में बुलाया था और फिर उनकी प्रतिबा देख कर टीम में शामिल किया और फिर उन्हें अंतराश्च्री टीम में भी खिलने का मौका मिला आज के अपने इस वीडियो में बस अतना ही आप अपना ध्यान रखें सुरक्षित रहें स्वस्त रहें मस्त रहें अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें और क्रिकेश से जुड़ी धेर सारी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें